हेलो मेरे प्यारे दोस्तों साथियों मित्रों और सहपाटियों नमस्कार आप सभी कमाया आपके अपने यूटूब चैनल के इस परिवार पर एक बार पुना स्वागत करता हूं आए आज हम गडित विशा के बारें बात करते हैं गडित विशा में जैसा कि एक्जाम को किसी दिन रह गए हैं तो हमें पढ़ना सारे सब्जेट्स इंपोर्टेंट हैं लेकिन गडित क्योंकि कुछ हमारे प्रसिच्चु भाई बहन या भावी अध्यापक अध्यापिका जो भी हैं तो वो डरते हैं इस सब्जेट्स को लिके तो इसे हम बिल्कुल आसान भासा के माध 10 11 12 13 14 14 चैप्टर से तो आज हमारा पहला संख्या तथा संख्यातमक का बोध अंको का ग्यान अस्थानी मान जो हमारे पहला चैप्टर से इसको आज हम डिसकस करते हैं बाकि आने वाली वीडियोस में हम धीरे धीरे करके इस सारे सब्जेट्स एक्षाम के पहले ही पढ़ने गया इससे questions ज्या Regular गया नें तो हमारा किस दूसरा दिया लकिन पहला ही topic है कडी जब चेशन तो इस की सिसको हमें कंप पूरा कबर करना ठीक है इसमें हमारा पहले अंक क्या होते हैं यह शंख्या क्या होती है नंबर्प करतें हैं मैं किसे जड़ें क्वाइभיתי, बिवाजता के नियम आप कहते हैं यह होता है यह क्या होता है यह पेशिक से जान लेते हैं थोड़ा प्छुर्ण संख्या किसे कहते हैं और उसका अस्थानीमान निकालना यह सब यह पढ़ा देते हैं जो आप स्थानिमान तो पहले हम आप देख लेते हैं कि संख्या क्या होता है अगर तो कितनी वस्तवी हैं जिससे इसका बोध होता है उसे संख्या करते हैं अगर आप से कोई क्या है नंबर वह होता है जिसे हमें कि कोई भी वस्तु कितनी है यह उसी से बोध होता है तो वह संख्या उसे संख्या करते हैं उसी को नंबर करते हैं त्यानि आपके देखें कितना कितनी वस्त्मेट हैं इसका जब बोध कराता है जिसस्टे इसका बोध होता है उसे संख्या काता है अब संख्या विद्द किते हैं 2 लिखते हैं, 3 लिखते हैं, 4 लिखते हैं, 5 लिखते हैं, 6, 7, 8 जिस अंक्या से जिसको पदस्त कर रहे हैं, वही उस संक्यांक है अताथ संक्या को लिखने में परियुक्त जो अंक है, वही हमारा संक्यांक हो गया अब देखिए तीन प्रकार की संख्या है हमें स्लेबस में हमारे दिया हो है जिसकों हमें पढ़ना है ठीक देवनागरी, रोमन और अंतराष्टी तो देवनागरी अपना हिंदी वाला वन टू थ्री, फोर, फाइफ, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टे आप बच्वन में इस सारे लोग पढ़े होंगे रोमन में ऐसे वन, टू, थ्री, फोर, फाइफ, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन और अंतराष्टी में वन, टू, थ्री, पोर ये तो सारे लोग को पता है ठीक अब देखे, संख्याओं को व्यक्त कैसे करते हैं विशे पता तो सारे लोग होगा जैसे हम अगर संख्याओं को व्यक्त करने की बात करें जैसे हम कहादे, पांसो, सत्ताइस ठीक है, तो आप जब, आपको विद्ध्यालेम आप रहे होगे चोटे से जब, तो आपको पढ़ाया गया होगे कि इधर सबसे पहले एकाई होता है फिर दोहाई होता है, फिर सैकड़ा होता है फिर हजार होता है, ऐसे संख्याओं बढ़ती है फिर दस हजार, फिर लाक ऐसे होता है तो कहरा है पांच सो सत्ताइस तो 500 सैकड़ा वाला 5 है 5 हमने यहां रख दिया 127 है और यहां पर 2 रख दिया यहां पर 7 लख दिया था हमारे यह 500 27 हो गया ऐसे 89,039 तो 1000 के हम 89 लख दिंगे और 29 हमें कैसे लिखना है एसे देखे आप लिखे हमने इस लिख दिक है और 2 नीचे 1 रख और 1 नीचे 5 रख दिया तो यह हो गया आपका 21,2,2 शेकड़ा यानि 215 वैसे 352 है तो 3502 आशा करता हूं यह आपको लिखना आता होगा वैसे स्लेवस में इसलिए मैंने इसको बता दिया ठीक है अखला है कि रोमन लिखते वक्त क्या क्या हमें साउधानी बर्तनी होती है तो देख लिएते हैं तो कोई भी संकेत 3 से अधिक बार नहीं लिखा जा सकता जैसे आप रिपीट करते हैं तो 1,2,3 में 3 में 3 बार आई लिखते हैं लेकिन 4 में आई भी लिखते हैं और संकेत VLD कभी भी पिन्रवती इसकी नहीं होती तो VLD यहाँ पर पांच LCDM इसको भी हम बता देते हैं आपको LCDM यह होता है 50, 100, 500 और यह 1000 इसको आप याथ कर लिजएगा इसके संकेत हैं तो इसको आप दो बार तीन बार रिपीट करेंगे LCDM 50, 100, 500 और 1000 तो कोई भी कोई भी संकेत तीन बार चाथ है कि लिखा नहीं जाएगा पहला दूसरा है संकेत VLD कभी भी उसकी पुन्रवित नहीं होती है पहला नियम ही हो गया दूसरा होता है यह चोटे मान का कोई भी संकेत लिखा और अधर बड़े मान के बायों को लिखा जाए तो बड़े मान मेंसे उसको घटाता देजा और वही फुड़ा transmitted upon में जोड़ दी पहले लगा दीए को गया और सौन से हमने 128 हुगा इसे दस है दस में आ ऐकर लीक know एक तरफ़ लेकि ऊण रहारा हो गया ऐसे देखे दस 200 को लिखा यह को लिखा तो यह नो और सब्सक्रा Baş到 वीडियो रिपीट करके तो यह आपको समझ में आ गया होगा यानि बाई तरफ लिखेंगे तो उतनी अंग हमारे घट जाएंगे दाई तरफ लिखेंगे तो जितना पदस्ट कर रहा होगा जैसे आई एक को पदस्ट करता हो तो जुड़ जाएंगे ठीक है अब तीसरा हमारे नियम क्या है आई को केवल वी और एकस में से घटाए जा सकता है जबकि संकेत एकस को केवल यल यम और सी में से घटाए जा सकता है ठीक है तो आई देखे हमने क्या किया वी में से घटाए तो 5 में से 1 गया 4, 1 कमने X में से घटा है, 10 मैं से 1 गया 9, और यल हमने क्या बोलाए, yल, yam, c जो होता है, may nota nasıl बता है, yam मतलब कितना होता हमने उपर बताए आपको, 50, yam मतलब 10, c मतलब 100, इसमें से घटा जा सकता है सिरी X को, तो L मेंसे हमने 100 घटा है, तो देखें, 50 मेंसे 10 घट गया, आपका आगए 40 यह मेंसे हमने 10 को घटा है, तो 1000 मेंसे 10 घट गया, 990 यह भी आपको समझ में आ गया, चलिए, आगे हम देखते हैं अब नोट एक दिखें, नोट क्या है, कि संकेत VLD V मतलब 5, यल मतलब 50, और D मतलब 500, को कभी भी बड़े मान वाले संकेतों के बाई और नहीं लिखा जा सकता, ठीक है अर्थात VLD के मान को कभी भी घटाय नहीं जा सकता है, इसको आप समझ लिए, जैसे हमने क्या किया था I X किया था, ऐसे आप कभी भी आप V X नहीं कर सकते, ठीक है, या X D नहीं कर सकते, ठीक है, यह गलत हो जाएगा आपका, यही चीज़ों कह रहा है पॉइंट में, अब देखिए, आपको हम कुछ कोशन दिखा रहे हैं, जैसे इसको कैसे रोमन में सॉल्व करते हैं, जैसे 69 है, तो 69 को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले पचास के करीब इसको ले जाएंगे, ठीक है, तो 60 प्लस 9 अगर हम लिख लेते हैं, तो इसको पचास में 10 जोड़ेंगे, तो 60 हो जाएगा, और 10 में से 1 घटा दे, तो 9 हो जाएगा, तो 50 में 10 जोड़ेंगे, यहल को 50 करते हैं, यहल के दाइं तरफ एकस लिख देंगे, त आई के, आई जो हता है, एकस में से घटा दे, बाई तरफ लिख दें, तो यह 9 हो गया, यानि, यह 60 और यह 9, 60 हो गया, तो हमने यहां पर देखिया, इस पर 8 लिखना है, तो 50 प्लस 8, यहल को 50 करते हैं, 8 हम लिख दिया, दोनों जोड़ दिया, तो 98 को लिखना है, तो 90 प् चपनीば, भी काप कल लेंगे, तो बिल्कुल आसान है, इसको भी करना, चलिए, अब आगे हम स्थानी मान देख लेता है, दो चार है तिसमें अगर हम चार का अस्थानी मान पूछें तो यह देखें चार है चार का अस्थानी मान पहला है एक हाई का अस्थान पर चार गुड़े एक बरावत चार ऐसे दो का अस्थानी मान अगर निकालना तो दो का अस्थानी मान दो गुड़े दस वराबन क्योंकि कि ऐसे कोशन दे देगा बोलेगा कि जो दोनों चार हैं उनके अस्थानी मानों का योग बताईया तो आप क्या करेंगे पहले अस्थानी मान उनका अलग अलग निकाल दीजेगा फिर उनका योग करके निकाल दीजेगा आप एंसर तो आप यहां देखेंगे चार निकला है च या तो योग पूछ लेगा या तो हो सकता हो अस्थानिमान का अंतर पूछ ले कर्मी बहुत हो तो पशीना कोज़ेश देखिए इसके जो है थोड़ा डल हो जा रहा है मीट जा रहा है अगला कुश्चन आपका देखिए छह साथ जीरो पांच में से चार अंकों की सबसे बड़ी सबसे चोटी संख्या लिखे तो आप संख्या जाएगा ये वदि जब से चोटी लाशंख्या लिखाएक लिकिन जब चार रंगों की सबसे चोटी शोटी बिलेकर क्योंकि अगर आप 0 लगा दिए अगे तो छारंग नहीं क्या लाएगा इसलिए आप क्या करना जीरो से जो थोड़ी बड़ी हो उसको पहले पिर 0 को फिर उससे बड़ी फिर सबसे लाश्ट में सबसे बड़ी इस तरह से आप सबसे बड़ी और सबसे चोटी संक्या स 낮 लिख लेंगें ठीक है आगे थिक पूछ रहा कि चार अंकों सबसे बड़ी और शबसे छोटी संख teenage है डो 4 वांकों कि आंप जुड़ Presents था तरीक जैसे चार अंकों की तीन अंकों की सबसे बड़ी एंप अशोटी पूछ लेता है ईंसे असानी बिल्कुल बदा आगी कोष्टन हम दिए हैं योपी कोष्टन इतैVIE तो अनुपरतों什麼 शर्टti के पहले तो हम बता दें अनुवर्त और होता सपना गया पीक है अनुवर्ति मतलब क्या होता है इस अंक के एक गर जोड़ दें हमtoi प्राप्त होता है वह हमारा अनवर्ति होता है यानि 69 में अगर हम एक एड़ कर दें तो 70 हमारा प्राप्त हुआ यह हमारा अनवर्ति प्राप्ति संख्या है जैसे 999 है उसमें हम एक एड़ कर दें तो हमारा हजार प्राप्त हुआ यह उसका अनवर्ति संख्या है अठाई से इसमेंसे एकाम घटा दें तो जो हमारा प्राफथ हो सथा यह हमारी पुरवर्थी संख्या आपको डाकतर हो गया होगा हम कहे नहीं कह औरहा है तो इसंगे क्या एक दो cualquier क्या जा इन वी पहुं है आनवर्ती को कभी-कभी उत्तरवर्ती भी कहते हैं तो हिंदे जानना अनिवार है आपको, और अनुवर्थी आप पढ़ें और परवर्ति दो आप समंझे नापके लिए तीनों नाम दो आपको जानना जरूजिए इसमय परवर्ति आपको उत्तरवर्ति ओर और बिलगूल आप आसाने से बिलकूल आप अस्थानिमान पढ़े हो चयानवर्ति उत्तरवर्ति पढ़े हो या पुरवर्ति पढ़े हो या हम रोमन संख्याएं पढ़े हो तो हमको आशा करता हूं आप सबको यह सब आ गया होगा और अगर फिर भी प्राब्लम्स आ रही है तो आप कमेंट के माध्यम से देखने के करना चाहिए जो आपको नहीं समय उसको बताएं लिखें और वीडियो को लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें चैनल को धन्यवाद नमस्कान जैहिन जैभारत